हेलो फ्रेंड्स, यदि आप भी कुछ इस तरह का मेनू बार, कुछ इस तरह का थीम अपने फ़ोन में चाहते हैं, जियो फ़ोन में, वो भी विदाउट pc, कैसे करेंगे? ये थीम आपकी 320B का है, लेकिन किसी भी जियो फ़ोन में विदाउट pc कैसे इंस्टॉल करेंगे, आज की वीडियो में आपको यही बताऊंगा। मेरा नाम है हेमेश कुमार और आप देख रहे हैं टेक लाइफ हिंदी वर्ल्ड। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपना नेट इनेबल करना पड़ेगा। सारा प्रोसेस मैं विदाउट pc डायरेक्ट आपके फ़ोन के ज़रिए से बता रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने वाईफाई के ज़रिए से अपना नेट कनेक्ट कर लिया है। नेट कनेक्ट करने के बाद आपको सिंपली आ जाना है ब्राउज़र पर। तो यहाँ पर मैं मेनू प्रेस करके आ जाता हूँ ब्राउज़र पर। ब्राउज़र पर आके इसको ओपन कर लेना है और यहाँ पर एक लिंक जो कि हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है उसको यहाँ पर आपको टाइप करना है। तो हम बैक आ जाते हैं, हमें आ जाना है ब्राउज़र पर। ब्राउज़र ओपन करके हमें यहाँ पर लिंक टाइप करनी है। तो यहाँ पर आपका गूगल का होम पेज खुलता है और हम बटन प्रेस करेंगे सर्च का। सर्च का बटन प्रेस करके हम यहाँ पर मॉडिफाई कर लेंगे इस लिंक को और यहाँ पर सिंपली हमें टाइप करना है। यहाँ पर हम इसको मॉडिफाई कर लेते हैं। जो डब्ल्यू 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 डॉट गूगल है इसको डब्ल्यू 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 तक हम डिलीट कर लेंगे। H T T P E S colon double slash, इसके बाद डब्ल्यू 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 जो है इसकी जगह हम टाइप करेंगे C U double T dot L Y, C U double T dot L Y, फिर स्लैश लगाकर हमें कैपिटल में टाइप करना है पी डब्ल्यू जे टी जेड। यहाँ पर C U double T dot L Y slash slash लगा के हमें कैपिटल में टाइप करना है P W J T Z, सारा कैपिटल रहेगा, P W J T Z, फिर स्मॉल में ई एक्स हमें लिखना है और स्मॉल में एक्स लिखने के बाद फिर कैपिटल में हमें आर लिखना है। तो स्मॉल में यक्स लिख के कैपिटल में हमें आर लिख देना है और आर लिख के हमें गो कर देना है, मीन्स ओके कर देना है। गो ओके बटन प्रेस करके हम आ जाएंगे नए एक लिंक पर, नए एक वेबसाइट पर आ जाएंगे और यहाँ पर आपको सारे जितने भी फाइल्स की रिक्वायरमेंट है वो सारा का सारा आपको यहाँ पर मिल जाएगा इस साइट पर जाने पर। इसी लिंक के ज़रिए से आप इस साइट पर जाएंगे। ये मेरी ही ब्लॉग की वेबसाइट है और इस साइट पर आप आ जाएंगे। आने के बाद सारा का सारा डाउनलोड आपको यहीं पर मिलेगा। तो आप हमारी ब्लॉग पर आ गए हैं टेक लाइफ हिंदी वर्ल्ड, और इस पर नीचे आपको आ जाना है। इस ब्लॉग पर आपको जियो से रिलेटेड बहुत सारे आपको यहाँ पर इस ब्लॉग पर आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, चाहे ऑनलाइन थीम चेंज करना, ऑनलाइन ओमनी एच इंस्टॉल करना, बहुत सारी चीज़ें, उसका downgrade file, upgrade file, latest, बहुत सारे फ्लैश फाइल्स वगैरह सब मिलता है। तो यहाँ पर आपको आ जाना है सेटिंग ऐप डाउनलोड लिंक, इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं यहाँ पर इसको भी क्लिक करना है और एफ तीन सौ बीस बी का लॉन्चर डाउनलोड करना है। एफ तीन सौ बीस बी का लॉन्चर के लिए अन्य ऐप जो हैं उनको भी डाउनलोड करना है और साथ साथ एफ तीन सौ बीस लॉन्चर का वॉलपेपर भी यहाँ पर डाउनलोड करना है। यही इसी स्थान से, इसी पेज से आपको सारा का सारा डाउनलोडिंग करना है। तो सबसे पहले हम सेटिंग को डाउनलोड कर लेते हैं। इस सेटिंग के ज़रिए से बहुत सारे फीचर्स आप इनेबल करेंगे, लेकिन इस सेटिंग के ज़रिए से हम अपने थीम को यहाँ पर इनेबल करेंगे, लॉन्चर को इनेबल करके आपको जो यहाँ पर मैंने लुक शुरू में दिखाया उस तरह का लुक आप यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। लेकिन रिक्वायर्ड हमारी ये फोर फाइल्स हैं, इन सबको हमें डाउनलोड करना है। तो हम सेटिंग पर आ जाते हैं और यहाँ पर सेटिंग वाले ऐप को डाउनलोड करने के लिए फिर से हम नीचे आएंगे। पेज पर क्लिक करते ही नए पेज पर हम आ गए और यहाँ पर हमें फिर से नीचे आ जाना है और नीचे आकर लिखा है Jio phone new app settings to enable hidden hotspot theme developer. बहुत सारे जो ये हमारे वीवो वाईफाई ये सारी चीज़ें हिडन रहती हैं, इसको ए सेटिंग का ऐप है, नया ऐप इंस्टॉल हो जाएगा आपके जियो फ़ोन में और इसके ज़रिए से ये सारी चीज़ें आप इनेबल कर सकते हैं। बहुत सारे हिडन फीचर्स जिसको आप ऑनलाइन करते थे या जो आपका इनेबल हो ही नहीं पाता तो वो सारा यहाँ पर आप इनेबल कर देंगे, यहाँ तक कि हॉट स्पॉट वगैरह सारी चीज़ें। तो यहाँ पर हम नीचे आ जाते हैं, नीचे आकर सिंपली डाउनलोड का लिंक है, यहाँ से हम इसको डाउनलोड कर लेंगे। तो हम यहाँ पर आ जाते हैं नीचे। अब इस पेज में यहाँ नीचे आके सिंपली डाउनलोड का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। यहाँ पर डाउनलोडिंग के ऑप्शन पर और नीचे हमें स्क्रॉल करना है। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखिए ऐप डाउनलोड लिंक है, इस पर क्लिक करते ही हमारा डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगा। यहाँ पर सेटिंग का ही ये ऐप का सिंबल है, इस पर क्लिक करते ही मीडिया फायर से आपका ये डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगा। और फिर इसके बाद फिर से हमें उसी साइट पर आ जाना है, तो मैं हिस्ट्री से उसी साइट पर आ जाता हूँ। अब हमारा पहला ऐप डाउनलोड हो चुका है। अब सेकंड फिर से हम इस लॉन्चर को इनेबल करने के लिए, इस तरह का लॉन्चर इनेबल होगा, इसको करने के लिए हम आ जाएंगे नीचे। बहुत ही अच्छा लुक है, ये एफ तीन सौ बीस बी का लुक है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो हम यहाँ पर लॉन्चर को अब डाउनलोड करेंगे। क्लिक करते ही हमारे सामने देखिए, क्लिक करते ही पेज हमारा रिडायरेक्ट हो रहा है और ये देखिए टॉप पर डाउनलोडिंग होने लगा। तो ये देखिए टॉप पर हमारा डाउनलोडिंग हो रहा है, एफ तीन सौ बीस बी होम स्क्रीन ये डाउनलोड हो चुका है। अब फिर से हम उसी पर आ जाएंगे हिस्ट्री के ज़रिए से। हिस्ट्री में हमारा उस लिंक पड़ा हुआ है जो हमने अभी तक सर्च किया। अब फिर से इसी साइड पर आके फिर से हम नीचे आ जाएंगे और यहाँ पर नीचे आके फिर तीसरा डाउनलोडिंग हम करेंगे जो कि ऐप डाउनलोड जो यहाँ पर ऐप का है और थर्ड है वॉलपेपर, फोर्थ है वॉलपेपर का। तो यहाँ पर थर्ड का जो ऐप है, अन्य ऐप जो हैं जैसे गैलरी ऐप है, सेटिंग ऐप है, फाइल मैनेजर ऐप है, तो हम गैलरी, फाइल मैनेजर इन सबको, तो इन सारे ऐप को डाउनलोड करने के लिए उस पर जैसे हमने क्लिक किया नए पेज पर हम आ गए। यहाँ पर फाइल मैनेजर है, यहाँ पर गैलरी है, तो हमें जो जो आवश्यकता है, जो जो हम डाउनलोड करना चाहते हैं वो हम यहाँ से इसको डाउनलोड कर लेते हैं। तो सिंपली सपोज हम गैलरी डाउनलोड करना चाहते हैं तो गैलरी गैलरी पर हम क्लिक करेंगे, गैलरी हमारा डाउनलोड हो जाएगा। ये देखिए ऊपर डाउनलोडिंग होने लगा और हम और नीचे आ जाते हैं। यहाँ पर फाइल मैनेजर हम डाउनलोड कर लेते हैं, इस पर क्लिक करते ही देखिए हमारा क्लिक किया और ये देखिए टॉप पर फाइल मैनेजर भी हमारा डाउनलोड होने लगा और सेम म्यूज़िक भी हम इसी तरह कर लेते हैं। ये देखिए हमारा कंप्लीट हो गया फाइल मैनेजर भी और म्यूज़िक भी हम क्लिक कर देते हैं और ये देखिए हमारा यहाँ पर म्यूज़िक भी डाउनलोड हो गया। डाउनलोड होने के बाद सिंपली आपको करना क्या है, फोर्थ ऑप्शन जो है वॉलपेपर का, उसको भी चूँकि हम वॉलपेपर भी चेंज करेंगे, इसमें न्यू लुक F320b का यदि हम थीम चेंज कर रहे हैं तो उसका वॉलपेपर जो लास्ट वाला है इसको भी हम डाउनलोड यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे हमने क्लिक किया पेज हमारा नया ओपन हो गया। यहाँ पर बहुत सारे वॉलपेपर्स आपको मिल जाते हैं डाउनलोड के लिए और यहाँ पर लिखा है to download click the image, image को सेलेक्ट करके उस पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही इमेज डाउनलोड हो जाएगा। सपोज अब यहाँ पर इस वॉलपेपर को हम डाउनलोड करना चाह रहे हैं जो कि ठीक लग रहा, क्लिक करते ही देखिए हमारा डाउनलोडिंग होने लगा और ये देखिए डाउनलोड हो चुका है। अब हम एग्जिट हो जाते हैं अपने ब्राउज़र से। अब ब्राउज़र से एग्जिट होकर हम नीचे आ जाएंगे अपने इंस्टॉल्ड ओमनी एच डी। हमारे फ़ोन में ओमनी एच डी इंस्टॉल्ड है, इस पर हम आ जाते हैं और जितने भी ये ऐप हमने किया है, सेटिंग का ऐप, वॉलपेपर का ऐप, लॉन्चर का ऐप, सारे को हम वन बाय वन इंस्टॉल कर लेते हैं सब कुछ। अब यहाँ पर सब हम इंस्टॉल करने के बाद ये देखिए यहाँ पर ये हमारा ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है इसलिए इसको नहीं दिखा रहा। तो होम स्क्रीन भी इंस्टॉल कर लेंगे इसी तरह, ये हमारा ऑलरेडी इंस्टॉल था, कोई दिक्कत की बात नहीं। गैलरी हमने इंस्टॉल कर दिया। इसी तरह सब चीज़ें हम ये देखिए यहाँ पर गैलरी हमने इंस्टॉल कर दिया। इसी तरह फाइल मैनेजर हम इंस्टॉल कर देंगे और सारा इंस्टॉल करने के बाद मैं अगले स्टेप पर आ जाता हूँ कि आगे क्या करना है। तो यहाँ पर ओमनी एच डी के ज़रिए से देखिए हमने सब कुछ यहाँ पर इंस्टॉल कर लिया। फाइल मैनेजर आ गया, गैलरी आ गया, न्यू सेटिंग आ गई। अब सेटिंग ऐप को हम ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद राइट साइड में क्लिक करके पर्सनलाइज और यहाँ पर होम स्क्रीन पर आके एफ तीन सौ बीस को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जैसे ही हम ओके करते हैं हमारे सामने न्यू लुक आ गया एफ तीन सौ बीस भी, बहुत ही बेस्ट लग रहा। तो फ्रेंड्स एक लाइक तो बनता है, तो प्लीज़ लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना न भूलिए। यदि चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। ये देखिए हमारा लॉन्चर के जरिए से एफ तीन सौ बीस बी का लुक सामने आ गया। अब सिर्फ वॉलपेपर चेंज करने की देरी है, वो भी मैं चेंज करूंगा, लेकिन यहाँ पर इंटरनल में शो करा देता हूँ। सारे आइकॉन्स वगैरह एकदम न्यू थीम के साथ चेंज हो चुके हैं, एकदम न्यू लुक आ गया।
यहाँ पर अभी भी बहुत सारे सेटिंग हैं जिसके ज़रिए से और भी लुक आप चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे काफ़ी अच्छा लुक आपको लग रहा है, देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा। और यहाँ पर देखिए सारी चीज़ें सब दिखाई दे रहा। और एक हमारा सेटिंग है, सेटिंग में पुराना वाला है। यहाँ पर डिस्प्ले पर आते हैं तो डिस्प्ले पर यहाँ से नहीं होगा, हमें नए वाले सेटिंग से डिस्प्ले का वॉलपेपर वगैरह चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए इतना बेहतरीन लुक लग रहा है, एकदम F320B की तरह हमारा किसी भी फ़ोन में इस तरह का हम थीम इनेबल कर सकते हैं। तो हम आ जाएंगे सेटिंग पर। ये देखिए बहुत ही अच्छा है, सारे मेनू वगैरह सारे बहुत अच्छे लग रहे हैं। और देखिए यहाँ पर यदि आप लिस्ट में कर देते हैं तो कुछ इस तरह का आपका मेनू के सारे आइटम्स दिखाई पड़ेंगे। राइट साइड में जो ऑप्शन है, ऑप्शन क्लिक करके लिस्ट आपने क्लिक कर दिया, इसके पहले ग्रिड था। फिर से यहाँ पर सिंगल यदि हम व्यू कर देते हैं तो वन बाई वन यहाँ पर देखिए कितना बेहतरीन आपको दिखाई दे रहा। सारे आइकॉन्स, सारे मेनू के जितने भी आइटम्स हैं सारे के सारे बड़े आइकॉन्स में दिखाई दे रहा, बहुत ही अच्छा लुक। अब ग्रिड कर देते हैं तो वापस पुराने की ही तरह हो गया, लेकिन हमारा ये इस थीम के साथ, इस लॉन्चर के साथ f320b का लॉन्चर है, बहुत ही बेहतरीन लुक दे दिया। अब सिंपली हमें करना क्या है, वॉलपेपर यहाँ पर लगा देना है। वॉलपेपर लगाने के बाद हमारा लुक एकदम hundred percent new launcher F320b की तरह हो जाएगा। एकदम न्यू लॉन्च जो आपका ये फ़ोन है उस तरह आपका ये लुक हो जाएगा। तो हम आ जाते हैं यहाँ सेटिंग पर, जो न्यू सेटिंग हमने ऐप डाउनलोड किया है, और यहाँ पर हम डिस्प्ले पे आ जाएंगे। यहाँ पर हमें आ जाना है गैलरी। गैलरी जो अभी हमने जस्ट इंस्टॉल किया, और इसमें जिस वॉलपेपर को इसी को हमने डाउनलोड किया, इस पर क्लिक करके जैसे ही हम सेलेक्ट करेंगे, देखिए चेंज वॉलपेपर चेंज हो चुका है। ये देखिए हमारे होम स्क्रीन पर वॉलपेपर बदल चुका है। अब पुनः हम आपको चेंज करके दिखाते हैं। यदि आप इस थीम को हटाना चाहते हैं, फिर से ओरिजिनल जो आपका है पुराना बाय डिफ़ॉल्ट उस पर आना चाहते हैं, तो आपको फिर से आ जाना है इसी सेटिंग पर। सेटिंग पर आके आपको आ जाना है यहाँ पर होम स्क्रीन, और यहाँ पर सिंपली आपको होम स्क्रीन का डिफ़ॉल्ट वाला सेलेक्ट करके ओके कर देना। तो आशा करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई प्लीज़ लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए। कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है हमें कमेंट अवश्य करिए। और यदि अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching.